Hello everyone, Management Mantra के इस वीडियो में आप पढ़ेंगे difference between formal and informal organisation, कि formal organisation और Informal Organisation के बीच में क्या अंतर होता है। तो इनको डिटेल में देखने से पहले डिस्क्रिप्शन में आप Organisation Behaviour से रिलेटेड डिफरेंट टॉपिक्स पे वीडियो देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। फर्स्ट हम देखते हैं Meaning के बेसिस पे formal organisation, an organization type in which the job of each member is clearly defined, whose authority, responsibility and accountability are fixed in formal organization. Formal organization मतलब औपचारिक संगठन वो होता है जहाँ पे सब लोगों की जॉब पता हो कि उनको क्या काम करना है, उनके रोल्स पता हो, उनके पास कितनी पावर है, उनके क्या अधिकार है, क्या जिम्मेदारियां हैं और किसको वो जवाब देंगे, वो सारी चीज़ें फिक्स्ड होती है, वो होता है formal organisation. फॉर एग्जाम्पल कि हम स्कूल की बात करते हैं तो प्रिंसिपल होते हैं, वो ऑनर के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, फिर उनके नीचे जो क्लास टीचर्स, टीचर्स आते हैं, मैनेजमेंट के लोग, तो इस तरीके से सबको पता है कि सबको क्या काम करना है, तो ये formal organisation को बताता है। वहीं हम Informal Organisation की बात करें, an organisation formed within the formal organisation as a network of interpersonal relationship when people interact with each other is known as informal communication. जो भी Organisation formal organisation के अंदर अपने खुद के नेटवर्क से, इंटरपर्सनल रिलेशनशिप से बनते हैं, मतलब आपको कोई अच्छा लगता है, आपने उससे बातें की, अपनी चीज़ें शेयर की, वो आपके साथ शेयर करता है, आपका फ्रेंड बन जाता है, तो वो सारे जो होते हैं वो होते हैं Informal Organisation को बताते हैं, जिनके बीच में formal मतलब आपको ना कुछ पावर है, ना कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी, ना अकाउंटेबिलिटी है, पर वो आपका फ्रेंड है, तो ये होते हैं Informal Organisation, जिसके साथ आप लंच शेयर करते हैं, सेम डेस्क पर बैठते हैं जो आपके पास होगा, जिससे आप अच्छी बातें करते होंगे, तो ये Informal Organisation को बताता है। नेक्स्ट आता है Formation के बेसिस पे, it is formed deliberately as the part of organizational rules and policy. जो formal organisation होता है ये रूल्स और पॉलिसीज से बनता है, मतलब कि जो भी आपकी पॉलिसीज है, रूल्स बनाए गए हैं, उनके अकॉर्डिंग कि सबको उनको फॉलो करना है, वो आपके formal organisation को बताता है। पर informal organisation it is not formed deliberately as is the result of social interaction. ये formal organisation से नहीं बनता है, इसको जानबूझ के नहीं बनाया जाता है, ये बन जाता है, आप सोशल इंटरेक्शन करते हैं, लोगों से बातचीत करते हैं, उसके बेसिस पे बन जाता है, पर formal organisation को बनाया जाता है। नेक्स्ट आता है Purpose के बेसिस पे formal organisation to fulfil the ultimate objective of the organisation. जो Organisation का ऑब्जेक्टिव है, जो गोल है, उसको अचीव करने के लिए, मतलब आपको सेल्स इंक्रीज करनी है, प्रॉफिट अर्न करना है, मार्केट शेयर को इंक्रीज करना है, सोशल वेलफेयर करने के कुछ भी आपके ऑब्जेक्टिव हो सकते हैं, उनको पूरा करता है। वही informal organisation to satisfied their social and psychological need, जो भी लोगों की सोशल और साइकोलॉजिकल नीड है, मतलब सिर्फ आप काम ही करते रहे ये नहीं है, आपकी कुछ नीड होती है कि आप लोगों से मिले, आपको सेल्फ एस्टीम मिले, आपको सेटिस्फैक्शन मिले, जो भी आपकी ज़रूरत है वो पूरी हो और आप अपनी चीज़ें भी शेयर कर सकें, फ्रेंड्स हो, फैमिली हो, तो ये सारी चीज़ें भी आपकी ज़रूरतों को बताती हूँ कि आपको उनमें भी सेटिस्फैक्शन चाहिए। जो चीज़ें आपको इस तरीके से सेटिस्फाइड करती है वो Informal Organisation को बनाती है। नेक्स्ट आता है Authority के बेसिस पे formal organisation. Members are bound by hierarchical structure. जो भी मेंबर्स होते हैं वो हायरार्की के स्ट्रक्चर में होते हैं, मतलब आपका टॉप मैनेजमेंट, फिर मिडिल, फिर lower. Top management plan policies को बनाता है, मिडिल लेवल उसको इम्प्लीमेंट करवाने का काम करता है लोअर लेवल से, मतलब जो ऊपर से रूल्स रेगुलेशन या पॉलिसीज बनी है, जो भी उनको ऑर्डर्स आए उनको वो वर्कर से फुलफिल करवाता है। तो इस तरीके से पूरा स्ट्रक्चर चलता है और वो हायरार्की में चलता है, जो कि हमने लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट में देखा था। वहीं Informal Organisation में सारे मेंबर्स इक्वल रहते हैं, ऐसा नहीं कि किसी के पास कुछ पावर है या किसी को किसी की बात सुननी ही है। Informal Organisation में आपका मन होता है, आपको अच्छा लगता है तब तक आप बात करते हैं, बल्कि फिर आप नए फ्रेंड्स बना लेते हैं, नए जोन में चले जाते हैं, तो सारे मेंबर इक्वल रहते हैं Informal Organisation के अंदर। नेक्स्ट आता है flow of communication. Formal organisation communication take place through formal channel only. जो कम्युनिकेशन होता है वो सिर्फ formal चैनल से ही चलता है, उसी के बेसिस पे कम्युनिकेशन होता है। मतलब टॉप लेवल मिडिल को बताएगा, फिर मिडिल लोअर को बताएंगे, कुछ भी इंफॉर्मेशन का फ्लो होना है तो मतलब वो रिस्पॉन्सिबिलिटी को इस तरीके से देते हैं और नीचे से ऊपर अकाउंटेबिलिटी या फिर आप रिजल्ट्स बताते हैं कि आपने जो भी काम किया उसका क्या रिजल्ट आया या क्या-क्या काम किए, आप उनके लिए अकाउंटेबल रहते हैं। इस तरीके से कम्युनिकेशन का फ्लो होता है। वहीं Informal Organisation में communication take place through informal channel having no fixed path. जो Informal Organisation होता है इसमें कोई चैनल नहीं होता है, ना ही कोई फिक्स्ड पाथ होता है। कम्युनिकेशन कभी भी कैसे भी फ्लो हो सकता है, मतलब लोग ग्रेप वाइन के थ्रू जो वहाँ पे उनका ग्रुप बना वहाँ पे वो आपस में बात कर लेते हैं, फिर कहीं और जाके बात कर लेते हैं। एक ने किसी को बात बोली है फिर वो दो चार को बोल देता है, फिर वो दो चार या दस को भी बोल सकता है। तो इस तरीके से कम्युनिकेशन का फ्लो चलता रहता है। नेक्स्ट आता है behaviour. Formal organisation, behaviour is prescribed by the manager. जो आपको मैनेजर ने बताया है कि आपको किस तरीके से बिहेव करना है, किस डायरेक्शन में काम करना है, किस तरीके से आपको गाइडेंस दिए गए हैं, उस तरीके से आप काम करते हैं, उस तरीके से आप बिहेव करते हैं। वहीं Informal Organisation में there is no set pattern for behaviour. यहाँ पर कोई भी Behaviour का सेट पैटर्न नहीं होता है, कोई भी किसी भी तरीके से अपने मन से बिहेव कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल आप Organisation में गए तो आप स्टार्टिंग में सबसे अच्छे तरीके से रहते हैं, सब आपके फ्रेंड्स बन जाते हैं Informal Organisation. फिर जैसे जैसे आप अपना रंग दिखाना स्टार्ट करते हैं, आप लड़ाई झगड़े करते हैं, जो आपको पसंद नहीं आता वो बोलते हैं, जो आपका इनफॉर्मल ग्रुप है वो हटना स्टार्ट हो जाता है, जो आपको पसंद नहीं आते या जिन लोगों को आप पसंद नहीं आते वो आपको हटाने लग जाते हैं। तो इसमें कोई भी सेट पैटर्न नहीं होता है। नेक्स्ट आता है Nature के बेसिस पे formal organisation, it is rigid in nature. जो formal organisation होता है वो रिजिड होता है, मतलब आपको जो भी चीज़ें बताई गई हैं, जिस तरीके से हैं, जिसके पास जितनी पावर है, जिसका जितना कंट्रोल है, वो कर सकता है, तो उसी तरीके से चीज़ें चलती हैं। वहीं Informal Organisation फ्लेक्सिबल होता है, मतलब लोग आते जाते रहते हैं, चेंज होते रहते हैं, आपका ग्रुप चेंज होता रहता है और इसमें बहुत फ्लेक्सिबिलिटी रहती है कि आप अपने मन से कभी भी चेंज कर सकते हैं, या आपको उस ग्रुप में रहना है, नहीं रहना है, उसका पार्ट होना है, नहीं होना है, ये आप पे डिपेंड करता है। नेक्स्ट आता है Leadership के बेसिस पे formal organisation, person with maximum authority is the leader. जिसके पास सबसे ज़्यादा Authority या जिसके पास बोला जाए तो सबसे ज़्यादा पावर होती है वो लीडर होता है। वहीं Informal Organisation में person who have greater acceptance by the group is the leader. जो भी पर्सन है जिसको सब लोग पसंद करते हैं, सब लोग एग्री होते हैं उस पर्सन के साथ में, उसको लीडर बना दिया जाता है या फिर कोई लीडर नहीं होता। बल्कि formal में जिसका Organisation है या जो सबसे टॉप पोजीशन पर बैठा है वो लीडर होता है। नेक्स्ट आता है flow of authority. Formal organisation, authority flows from top to bottom. जो भी Authority होती है वो ऊपर से ही नीचे की ओर फ्लो होती है कि पहले ऊपर वाले के पास सबसे ज़्यादा पावर होती है, फिर नीचे नीचे और नीचे वाले के पास सबसे कम पावर होती है। वहीं Informal Organisation में authority can flow in all direction. जो पावर होती है वो किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकती है, कभी किसी के पास होगी, कभी किसी के पास, या फिर सबके पास इक्वल पावर होगी, सबके इक्वल अधिकार होंगे। तो Informal Organisation में पावर किसी भी डायरेक्शन में जा सकती है। नेक्स्ट आता है Stability. Formal organisation, it is more stable as it exist till the survival of the organisation. जो formal organisation रहता है ये स्टेबल रहता है, लॉन्ग टर्म तक चलता रहता है, स्टेबल रहता है। क्या Organisation हमेशा चलता रहेगा, जो जिस पोजीशन पे लोग थोड़े बहुत चेंज हो सकते हैं कि किसी का ट्रांसफ़र हुआ है, प्रमोशन या कोई नई पोजीशन पे आया, जॉब छोड़ के गए, पर Organisation का जो formal रिलेशन होता है या formal organisation रहता है वो हमेशा बना रहता है। वहीं Informal organisation, it is relatively less stable as employee can change their social group based on their desire. जो Informal organisation होता है ये स्टेबल नहीं होता है, एम्प्लॉयज़ अपना सोशल ग्रुप चेंज कर सकते हैं उनकी डिज़ायर के अकॉर्डिंग। फॉर एग्जांपल आप स्कूल में तो आपका वहाँ पे जो फ्रेंड सर्कल होगा वो डिफरेंट होगा, आप कोचिंग में जाते तो वहाँ डिफरेंट होगा, कॉलेज में चले गए तो वहाँ Informal Organisation चेंज हो जाता है। तो ये सोशल ग्रुप पे बेस्ड होता है और आपकी इच्छा पे बेस्ड होता है कि आपने किसको इन्वॉल्व कर रखा है। तो ये कुछ डिफरेंस होता है formal और Informal के बीच में। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.